Hello everyone, good morning and welcome to ambitiousbaba.com. We are back with our daily current affairs. तो चलिए जानते हैं 7 नवंबर के current affairs क्या हैं और आज की क्लास का पीडीएफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस की ओर। पहला सवाल, सार्क फाइनेंस गवर्नर्स ग्रुप की 40वीं बैठक का उद्घाटन और अध्यक्षता इनमें से किसने की है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए, the answer is B Shaktikanta Das. Shaktikanta Das has inaugurated and chaired the 40th meeting of the SAARC Finance Governors Group. चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो जैसा कि हमने क्वेश्चन में ही पढ़ा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांता दास ने 4 नवंबर को उद्घाटन किया है और उसके साथ साथ चेयर किया है the 40th meeting of the SAARC Finance Governors Group. तो चलिए आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताते हैं कि सार्क फाइनेंस गवर्नर्स ग्रुप क्या है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत सार्क रीजन का एक हिस्सा है और उसमें बाकी सारे देश भी हैं, इसमें कई सारे देश हैं। तो सार्क रीजन में जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनके सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स और उनके फाइनेंशियल सेक्रेटरीज का एक नेटवर्क है जिसे हम सार्क फाइनेंस गवर्नर्स ग्रुप कहते हैं। तो इस मीटिंग के दौरान आरबीआई के गवर्नर ने इस बात पर जोर दिया है कि जो क्लोज पार्टनरशिप और कोऑपरेशन है सार्क मेंबर कंट्रीज़ के बीच में वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा इन फाइटिंग द पैंडमिक। और इसके साथ साथ ये जो पूरी ग्रुप है इन्होंने सार्क रीजन में जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनका मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन का मुआयना किया है और उसके साथ साथ उन्होंने इस बात पर भी चर्चा की है कि क्या करंट सार्क फाइनेंस इनिशिएटिव्स हैं हमारे और वो कैसे हेल्पफुल है ये कोविड नाइन्टीन के जो इफ़ेक्ट्स है उसे मिटिगेट करने में। चलिए बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा सवाल, with which countries PM Narendra Modi held a virtual bilateral summit and signed 15 pacts in the field of trade, energy, shipbuilding and culture? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए, the answer is D Italy. हमारे भारत के प्रधानमंत्री ने इटली के प्रधानमंत्री के साथ एक वर्चुअल बायलैटरल समिट होल्ड किया है जिसमें उन्होंने 15 पैक्ट साइन किए हैं अलग-अलग सेक्टर्स में, जैसे कि trade, energy, ship building and culture में। चलिए आगे बढ़ने से पहले हम बताते हैं कि भारत और इटली के संबंध कब से हैं। तो इंडिया और इटली के जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं वो है सिंस द ईयर 1947 और 1953 में जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे जिन्होंने इटली विजिट किया था। तो चलिए अब जानते हैं डिटेल्स।
तो जैसा कि हमने क्वेश्चन में ही पढ़ा है कि भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हेल्ड किया था एक वर्चुअल बायलैटरल समिट अपने इटालियन काउंटर पार्ट के साथ, जिनका नाम है ज्यूसेपे कॉन्ते, और ये किया गया था 6 नवंबर 2020 को। इस वर्चुअल समिट के दौरान जो दोनों देश के लीडर्स हैं उन्होंने 15 पैक्ट साइन किए हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, जैसे कि trade, energy, ship building and culture. और ये जो समिट है ये एक्सप्लोर करेगा अलग-अलग possibilities of Italian investments in India, और इनका प्राइमरी फोकस रहेगा कि कैसे डिफेंस के क्षेत्रों में इटली इन्वेस्ट कर सकता है भारत में। और ये जो मीटिंग हुई थी इसमें ये दोनों देश यानी कि इटली और भारत ने डिस्कस किया था about hosting the G twenty summit. तो मैं आपको बता देती हूँ कि पहले भारत मेज़बानी करने वाला था of the G twenty summit in the year 2021, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण भारत ने इटली को रिक्वेस्ट किया है कि वर्ष 2021 में इटली होल्ड करे, और इटली ने अग्री किया है कि वर्ष 2021 में जो जी ट्वेंटी समिट होगा उसकी मेज़बानी करेगा इटली, और वर्ष 2022 में जो जी ट्वेंटी समिट होगा उसकी मेज़बानी करेगा भारत, और ये होल्ड किया जाएगा इन न्यू दिल्ली। तो जैसा कि हमने आपको बता ही दिया है कि ये वर्चुअल बायलैटरल समिट हुआ था जिसमें 15 पैक्ट साइन किए गए हैं, और भारत और इटली के बीच में जो ट्रेडिंग रिलेशंस है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यूरोपियन यूनियन में फिफ्थ बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है इटली भारत का। तो चलिए अब बात करते हैं इटली के बारे में। इटली का कैपिटल है रोम और इनकी करेंसी है यूरो। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तीसरा सवाल, इनमें से किस बैंक ने मिलेनियल कस्टमर्स के लिए बैंकिंग स्टैक लॉन्च किया है जिसके तहत वो इंस्टेंट सेविंग्स अकाउंट और feature driven i mobile applications offer करेंगे? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E I C I C I bank. तो आई सी आई सी आई बैंक ने अपने मिलेनियल कस्टमर्स के लिए बैंकिंग स्टैक लॉन्च किया है जिसके तहत वो इंस्टेंट सेविंग्स अकाउंट और feature driven i mobile application offer करेंगे। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो जैसा कि हमने क्वेश्चन में ही पढ़ा है कि आईसीआईसीआई बैंक ने हाल ही में एक बैंकिंग स्टैक लॉन्च किया है अपने मिलेनियल कस्टमर्स के लिए, जिसके तहत वो इंस्टेंट सेविंग्स अकाउंट और एक feature driven i mobile application offer करेंगे। तो ये जो एप्लीकेशन ऑफर किया जाएगा इनके मिलेनियल कस्टमर्स को, ये उन्हें एक इन्वेस्टमेंट गाइड के रूप में साबित होगा और उसके साथ साथ जो इनके curated debit and credit card की फैसिलिटीज़ है वो भी इसमें उपलब्ध होगी। वो अपना इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हैं और उसके साथ साथ ओवरड्राफ्ट की भी सुविधा ले सकते हैं। और इसमें और भी कई सारे फीचर्स हैं, मैं आपको बता देती हूँ। इसमें क्या है, जैसे इसमें अपग्रेड अपग्रेड की फैसिलिटी है, यानी कि अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड को वो इसी एप्लीकेशन के माध्यम से अपग्रेड कर सकते हैं। इंस्टेंट पर्सनल लोन्स ले सकते हैं, ओवरड्राफ्ट लोन्स ले सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी सुविधा उपलब्ध रहेगी, मतलब इन्हें बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। ये जो आई मोबाइल एप्लीकेशन उन्हें ऑफ़र किया गया है वो बाकी कस्टमर्स से सिर्फ और सिर्फ मिलेनियल कस्टमर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा न्यू एक्सपीरियंस रहेगा। तो इसमें जिनकी वर्ष 35 साल तक है खाली वही एक्सेस कर सकेंगे और उसमें भी कुछ सर्टिफाइड कैटेगरीज होंगी कि उन लोगों को ही ये सुविधा उपलब्ध होगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो इस जो एप्लीकेशन है इसका नाम है आईसीआईसीआई बैंक माइन। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि कोई भी मिलेनियल एज जिनकी एज है up to thirty five years can apply digitally for this account from November six. Bank के वेबसाइट पे यानी कि आईसीआईसीआई बैंक के वेबसाइट से अप्लाई किया जा सकता है या फिर उनके एग्जिस्टिंग मोबाइल ऐप से भी वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। तो आईसीआईसीआई बैंक के हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में। इनकी खोज की गई थी जून 1994 में और आईसीआईसीआई बैंक की टैगलाइन है हम हैं ना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चौथा सवाल, इनमें से किस संगठन ने बैंकों और एनबीएफसी के लिए एक को लेंडिंग मॉडल योजना की घोषणा की है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B RBI, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में अनाउंस किया है एक को लेंडिंग मॉडल स्कीम बैंक्स और एनबीएफसीज के लिए। तो चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो जैसा कि हमने क्वेश्चन में ही पढ़ा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि जो भारत का एपेक्स इंस्टीट्यूशन है उन्होंने एक को लेंडिंग मॉडल स्कीम की घोषणा की है 5 नवंबर 2020 को। इस योजना के तहत यानी कि इस लेंडिंग मॉडल के तहत बैंक्स और एनबीएफसीज यानी कि non banking financial companies loans provide कर सकती है प्रायोरिटी सेक्टर बोरोवर्स को बेस्ड ऑन प्रायर अग्रीमेंट। यानी कि जो बैंक्स और एनबीएफसीज के बीच में जो पहले तय किया गया एग्रीमेंट है और उसके हिसाब से जो रेशियो वगैरह सेटअप किया गया है उसके तहत जो प्रायोरिटी सेक्टर बोरोवर्स हैं उन्हें ये दोनों मिलकर लोन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि इससे क्या फ़ायदे होंगे। तो ये जो को लेंडिंग मॉडल हमारे रिजर्व बैंक ने अनाउंस किया है उसका मकसद यही है और उनका प्राइमरी फोकस ये है कि जो फ्लो ऑफ क्रेडिट है अनसर्व्ड और undeserved sector of the economy उसमें बढ़े, यानी कि क्रेडिट फ्लो को कंटिन्यूअस करने के लिए ये किया गया है। और इसके साथ साथ फंड्स अवेलेबल रहेंगे to the ultimate beneficiary at an affordable cost. तो इससे ये भी एक फ़ायदे हैं कि लोगों को कम दाम में लोन्स मिलेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं इस को लेंडिंग मॉडल के बारे में। तो ये जो एक सी एल एम है यानी कि को लेंडिंग मॉडल है, ये एक इम्प्रूवमेंट है of the co origination of loan scheme that was announced by the RBI in September 2018। तो सितंबर 2018 में आरबीआई ने एक को ओरिजिनेशन लोन स्कीम की घोषणा की थी, उसका ही एक इम्प्रूव्ड वर्जन है ये। इस मॉडल के तहत वो लोग ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेंगे लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस को। तो सी एल एम के नॉर्म्स के हिसाब से बैंक्स को ये परमिशन होगी कि वो लेंड कर सकेंगे सभी रजिस्टर्ड एन बी एफ सीज़ के साथ based on the prior agreement. और इसके साथ साथ इसमें हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज भी शामिल हैं। तो ये जो को लेंडिंग बैंक्स होंगे ये अपना शेयर लेंगे of the individual loans on back to back basis, लेकिन जो एन बी एफ सीज़ है उनको ज़रूरत पड़ेगी कि वो रिटेन कर सके minimum of 20% share in the individual loans, यानी कि इंडिविजुअल लोन्स में एन बी एफ सीज़ को ज़रूरत पड़ेगी कि वो 20% अपना शेयर को मेंटेन कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवा सवाल, टीआरपी सिस्टम पर नई 4 सदस्यीय केंद्रीय समिति के प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B Shashi S Vempati. Shashi S Vempati को अपॉइंट किया गया है as the head of the new 4 member central committee on TRP system. तो चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हाल ही में एक टीआरपी टीआरपी स्कैम आया था नज़र, और इसके लिए हमारे सेंट्रल ने 4 नवंबर को एक कमेटी को गठन करने का अनाउंसमेंट किया है जो कि रिव्यू करेगी जो भी टेलीविज़न रेटिंग एजेंसीज़ है, यानी कि जो टेलीविज़न रेटिंग एजेंसीज़ को जो गाइडलाइंस जारी की गई थी उसे रिव्यू करेंगी। और इसके लिए ये जो पैनल है इन्हें कहा गया है कि ये अपनी रिपोर्ट 2 महीने के भीतर सबमिट करेंगी to the information and broadcasting minister को। तो ये जो 4 मेंबर की कमेटी है और इनके अध्यक्ष रहेंगे प्रसार भारती के सीईओ जिनका नाम है शशि एस वेम्पति। तो हमारी ministry of information and broadcasting ने कहा है कि ये जो प्रेजेंट गाइडलाइंस हैं जो कि इशू की गई थी वर्ष 2014 में to the television rating agencies in India, और उसके साथ साथ उन्हें नोटिफाई किया गया था और डिटेल्ड डेलिबरेशंस लिया गया था by the parliamentary committee committee on TRP यानी कि टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स, जिसे कॉन्स्टिट्यूट किया गया था by the ministry and recommendations of the telecom regulatory authority etcetera. तो ये जो टीआरपी स्कैम आया है इसके लिए चार मेंबर की कमेटी का गठन किया गया है जो दो महीने के भीतर अपनी ये जो रिपोर्ट है वो हमारे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर को देंगे और उसके साथ साथ वो ये सब देखेंगे कि वर्ष 2014 में जो भी गाइडलाइंस इशू की गई थी for the television rating points यानी कि टीआरपी के लिए, वो आज के डेट में कितनी ज़्यादा वैलिड है, उसमें क्या-क्या लूप होल्स हैं और उसे कैसे अपग्रेड करने की ज़रूरत है। और उसके बाद ये जो रिकमेंडेशंस हैं इस रिपोर्ट से वो लिए जाएंगे और उसके बाद उस पर नेसेसरी एक्शन लिया जाएगा। तो चलिए रिवाइज कर लेते हैं कि हाल ही में कौन-कौन सी लेटेस्ट कमेटी का गठन हुआ था और उनके अध्यक्ष कौन-कौन हैं। तो एनालिसिस ऑफ क्यू आर यानी कि क्विक रिस्पॉन्स कोड के अध्यक्ष हैं professor Deepak B Pathak. National finance reporting authority के अध्यक्ष हैं professor R Narayan Swamy. SEBI Regex advisory के अध्यक्ष हैं Usha Thorat. Examine the possibility of offering surety bonds to for contractors IRDAI उनके अध्यक्ष हैं जी श्रीनिवासन। लोन रिस्ट्रक्चरिंग के पैरामीटर्स को जो कमेटी गठन कर रही थी उसके अध्यक्ष K V Kamath. Assessment of relief to bank borrowers के अध्यक्ष Rajiv Mehrishi. Preventing stubble burning in Punjab, Haryana and UP जो कि एक major source of air pollution है इन दिल्ली एनसीआर रीजन, उनके अध्यक्ष हैं एक्स जज एम बी लोकर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छठा सवाल, सिस्का समूह के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इनमें से किसे नियुक्त किया गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Rajkummar Rao. Rajkummar Rao को अपॉइंट किया गया है as the new brand ambassador of Syska group. तो चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो एफ एम ई जी यानी कि fast moving electrical goods company Syska group ने हाल ही में अपॉइंट किया है राजकुमार राव को अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में, और ये रहेंगे as the new face of the brand. तो वो काम करेंगे सिस्का ग्रुप के साथ और उसके साथ साथ उनके जो सिस्का प्रोडक्ट्स हैं across LED and fan segments में वो प्रमोट करेंगे। जो कंपनी का मकसद है कि ये राजकुमार राव की जो स्ट्रॉन्ग कनेक्ट है अर्बन ऑडियंसेस के साथ उसे यूज़ करेंगे ताकि उन्हें और ज़्यादा बेनिफिट्स मिले। और इसके साथ साथ इनके जो टायर टू और टायर थ्री मार्केट्स हैं जो काफ़ी बड़ा सेगमेंट है और टारगेट ग्रुप है इनका, उसे पे ये फोकस करेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हाल ही में कौन-कौन से ब्रांड, कौन-कौन से ब्रांड्स ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर्स को चुना है। तो बजाज आलियांज के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता आयुष्मान खुराना। पेटीएम फर्स्ट गेम्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं सचिन तेंदुलकर। ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर है विराट कोहली। एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है अभिनेता सोनू सूद। सीएट टायर्स के ब्रांड एम्बेसडर है अभिनेता आमिर खान। मिंत्रा के ब्यूटी सेगमेंट की ब्रांड एम्बेसडर है अभिनेत्री दिशा पटानी एंड कायरा अडवाणी। और डॉक्टर ट्रस्ट के ब्रांड एम्बेसडर है रोहित शर्मा।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सातवां सवाल, भारत के राष्ट्रीय भुगतान निगम के अनुमोदन प्राप्त करने के बाद कितनी भारतीय भाषाओं में व्हाट्सएप पे लॉन्च किया गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B ten. WhatsApp पे हाल ही में टेन इंडियन लैंग्वेजेस में लॉन्च किया गया है after securing an approval from the NPCI यानी कि National Payments Corporation of India. चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो व्हाट्सएप इनकॉर्पोरेशन जो कि एक फेसबुक ओन मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, अब वो अपना पेमेंट फीचर रोल आउट करेंगे अपने यूज़र्स के लिए ऑल अक्रॉस दी कंट्री, और ये अब दस भाषाओं में उपलब्ध है और इसकी मंजूरी उन्हें मिल गई है फ्रॉम दी एनपीसीआई जो कि है National Payments Corporation of India. तो जैसे कि हमने आपको बताया है कि ये जो पेमेंट्स है ये अब दस इंडियन रीजनल भाषाओं में उपलब्ध है और इनके अलग अलग वर्जन्स भी हैं। तो आपको क्या करना होगा, सिंपली आपका जो डेबिट कार्ड है जो आपके बैंक से कनेक्टेड है उससे उसके साथ <clears throat> सॉरी लिटिल कंफ्यूजिंग वे में बोल रही हूँ मैं, तो क्या करना होगा, आपका जो नॉर्मल डेबिट कार्ड है और आपका बैंक अगर यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सपोर्ट करता है उसको आपको व्हाट्सएप पे के साथ कनेक्ट करना होगा। तो काफ़ी सिंपल होगा, जैसे कि आप गूगल पे अगर यूज़ करना जानते हैं तो सिमिलरली उसी का तरीका है ये। तो इसे आपको अपने बैंक अकाउंट से कनेक्ट करना होगा और उसके बाद डायरेक्टली आप किसी के भी नंबर पे पेमेंट कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि वो यूपीआई सपोर्ट करना चाहिए, वरना ये पॉसिबल नहीं होगा। और तो ये इससे पहले व्हाट्सएप पे दो वर्ष से वेट कर रहे थे एनपीसीआई के अप्रूवल का, और इससे पहले वो भारत में अपने पायलट ऑपरेशंस अपने यूज़र्स के लिए रोल आउट करते जा रहे थे। तो चलिए अब बात करते हैं National Payments Corporation of India के बारे में। तो National Payments Corporation of India के सीएमडी हैं दिलीप अजबे। इसके हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में और उनकी खोज की गई थी वर्ष 2008 में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आठवां सवाल, इनमें से किसे सर्वसम्मति से Board of International Dairy Federation के लिए चुना गया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E Dilip Rath. Dilip Dilip Rath को यूनानिमसली इलेक्ट किया गया है to the Board of International Dairy Federation. चलिए आगे बढ़ने से पहले हम रिवीजन कर लेते हैं बाकी लोगों के बारे में। तो Gurdeep Singh is the current CMD यानी कि CEO and managing director of NTPC, जिनका हाल ही में एक्सटेंशन हुआ है टिल जुलाई 2025। एम ए गणपति को चुना गया है as the director general of BCAS यानी कि Bureau of Civil Aviation Security.
जे वेंकट रामू को चुना गया है as the C M D of Indian Post Payments Bank और यशवर्धन कुमार सिन्हा को चुना गया है as the new chief information commissioner के रूप में। तो चलिए जानते हैं डिटेल्स अब। तो Dilip Rath chairman of the National Dairy Development Board को यूनानिमसली अब इलेक्ट किया गया है to the board of International Dairy Federation 2 November 2020 को during the General Assembly of IDF. तो दिलीप रथ एसोसिएटेड है आईडीएफ के साथ पिछले 10 वर्षों से as the member of secretary of Indian National Committee और उसके साथ साथ and as the member of the standing committee on dairy policy and economics. उसके साथ साथ उन्होंने नेशनल कमेटी सेक्रेटरीज की जो मीटिंग है उसमें हिस्सा लिया है और उसके साथ साथ जनरल असेंबली में भी हिस्सा लिया है कई सारे ओकेजन्स पे। तो चलिए अब बात करते हैं कि भारत का क्या रैंकिंग है in terms of milk producing nations. तो भारत पहले नंबर पर आता है in terms of the world's milk producing nations और उसके साथ साथ भारत में largest bovine population in the world है, यानी कि गाय मोस्टली काउ रिलेटेड है ये कि काउ की पॉपुलेशन भारत में लार्जेस्ट है। ये एक ब्रॉड टर्म है, इसमें ऑक्स भी आते हैं, गोट्स वगैरह भी आते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन के बारे में। तो इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन के प्रेसिडेंट का नाम है पियर क्रिस्टियानो ब्राज़ील और इनके हेडक्वार्टर्स है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। तो चलिए with this we come to the end of today's class. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल ambitious Baba को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Also please visit our website test dot ambitiousbaba dot com, जहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिए गए सभी एग्जाम्स रिलेटेड ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगी। आप इस वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली इसे परचेज कर सकते हैं और उसके बाद आप उसे एक्सेस कर सकेंगे 24/7 अपने अकाउंट में। इसके अलावा कोई भी सजेशंस हो, कोई भी शिकायत हो तो हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you friends, that's all for today and have a great day.